नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। जी हां साथियों, HSSC चेयरमैन साहब के हवाले से बड़ी खबर आ रही है CET Exam Date को लेकर। जी हां दोस्तों, सीईटी एग्ज़ाम में चौंकाने वाली खुशखबरी आपके पास पहुंचाई जा रही है। नॉर्मलाइजेशन झंझट खत्म हो सकता है, दो शिफ्टों में होगा पेपर। और चेयरमैन साहब ने क्या बड़ी घोषणा की है, अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जिसके ऊपर आपको सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए साथियों, अब देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। चंडीगढ़ में भी होगा सीईटी, ये देख सकते हैं साथियों बड़ी अपडेट, एक से डेढ़ माह में आएगा रिजल्ट, यानी कि इसका जो सीईटी का रिजल्ट है वो भी एक से डेढ़ महीने के अंदर आपका सामने होगा। ये साथियों इसलिए बताई जा रही है कि एनटीए है वो रेगुलर और भी जगह एग्ज़ाम करवाती है, तो जैसे और एग्ज़ामों के रिजल्ट एक से डेढ़ महीने में आते हैं, उसी प्रकार आपके सीईटी का एग्ज़ाम का रिजल्ट भी है वो एक से डेढ़ महीने के बीच आपके सामने होगा। कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी की परीक्षा के लिए तैयारियां तेज हो गई हैं। यह टेस्ट केवल हरियाणा के साथ चंडीगढ़ में भी होगा, यानी कि साथियों चंडीगढ़ की कंफर्म हो गई है कि चंडीगढ़ में एग्जाम होगा। इसके लिए सीटों की कुल संख्या का पता लगाया जा रहा है। चीफ सेक्रेटरी संजीव कौशल ने इस संदर्भ में सभी उपायुक्तों के विषय सभी उपायुक्तों के साथ साथियों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की है और अपने अपने जिले से सीटों का ब्यौरा जल्द देने के लिए कहा है, ताकि परीक्षा को लेकर जो भी इनकी प्रक्रिया है वो पूरी की जा सके। और एनटीए के साथ उसके बाद संयुक्त बैठक होगी, बैठक के बाद ही बड़ा फैसला लिया जाएगा। अब साथियों इसमें बड़ी अपडेट है जो आपके लिए वो ये है, देख सकते हैं कि यह परीक्षा दो शिफ्टों में होगी, एक दिन की बजाय दो दिन में भी पूरी हो सकती है, यानी कि ये परीक्षा है वो दो शिफ्टों में करवाई जाएगी। अब ये भी फैसला लेना है कि एक दिन में दो शिफ्ट होती है या फिर एक दिन में एक शिफ्ट करवा के, यानी कि दो दिन में ये प्रक्रिया पूरी की जाती है। लेकिन साथियों जो हमारा सुझाव है हमारे हिसाब से अगर एक दिन में मॉर्निंग और इवनिंग सेशन में ही अगर सीईटी का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाए तो ये बहुत ही अच्छी प्रक्रिया होगी और इसमें नॉर्मलाइजेशन का झंझट भी ख़त्म होने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। एक जैसा एग्ज़ाम HSSC दे सकती है, क्योंकि उस अगर एक ही दिन में एग्ज़ाम होता है तो कैंडिडेट को पैटर्न का भी ज़्यादा नहीं पता चल पाएगा, क्योंकि एक शिफ्ट जैसे ही छूटेगी उसके तुरंत बाद दूसरे शिफ्ट की एंट्री हो जाएगी, तो इस बीच कुछ ज़्यादा जो प्रभाव है वो नहीं पड़ेगा स्टूडेंटों के ऊपर। और सेम पेपर यानी कि एक ही पैटर्न के ऊपर आधारित पेपर है वो H S N T A बना सकती है।
तो साथियों, ये बड़ी अपडेट है और एक से डेढ़ माह के अंदर इसका परिणाम है वो घोषित कर दिया जाएगा। तो बड़ा फैसला ये हम इसको कह सकते हैं अगर दो शिफ्टों में एग्ज़ाम किया जाता है तो। साथियों, ये अभी संभावना जताई जा रही है, कन्फर्म तो जैसे ऑफिशियल नोटिस आएगा उसके बाद ही हो पाएगा, ऑफिशियल नोटिस के बाद ही कन्फर्मेशन होगी। बड़ी अपडेट है, ये देख सकते हैं न्यूज़पेपर में आज ये बड़ी खबर आई है जो आप तक पहुंचानी ज़रूरी थी। ऐसे ही और भर्तियों की अपडेट अगर आपको रेगुलर चाहिए तो आप वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।